तो देखिए आज मैं आपको फिर से एक डबल कलर का यूनिक सा प्रेटर्न बताऊंगी और आप जानते हो कि मैं जीतने भी स्वेटर डिजाइन बताऊंगी सारे ही बहुत इसी तरीके से बताते हो ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो देखिए डबल कलर के हैं आप यूज भी अगा सकते हो और आपकी डिजाइन भी परफेक्ट बन जाएगी तो इस डिजाइन को अपको बेबी गल्म में बनाओ बेबी बॉयं में बनाओ जकत में बनाओ किसी भी सटन्स बनांगे तो भी बहुत अच्छी लगेगी तिया हमारी राइट साइड और यह हमार अगर आपका उन पतला हो तो आप सलाई भी पतली रखो बट ये डबल कलर में जिसे हमें 5-6 फंदे का गयप में डिजाइन बनाते हैं तो हमारा ये देखिए पतला ही फिर भी हमने नौ नमबर में बनाए तब ही ये डिजाइन जाके स्टेचबल होती है अगर आप ये समझ ल कि ये बोडर जो मैं बैं डाला हुआ है इसका बोडर भी मैंने चैनल पर डाला हुआ अप्लोट किया हुआ है वैसले होगब लगलग बिंश पचीज ब्रौर्ड बैर मैं इन एक बंग की तरफ से सुरू करें तो आप इस भीपान गयों पिटें की तरफ से बाशना तरफ इस डीजाइब को में बंगें से जैसे हम शूरू करेंगे वैसे ही अपना कल्र लगाएंगे तो पहले तो हम 5 फंद्र को उल्टा गुनेंगे दिक लिए 5 पाँ सब्ट एसिते हम इस लिए पर फंद्र को लगाएंगे इस color एक, दो, तीन, चार, ये पांच अब फिर से एक फंदे हम बनाएंगे अपने लेट करें फिर से एक, दो, तीन, चार, ये पांच अब दिखें, जो भी आपके सलाई के फंदे रहेंगे सारी सलाई के फंदे को अम ऐसे ही पांच, एक, फाइब प्लस वन, फाइब प्लस वन इस प्रकार से कम्प्रियेट कर देए, एक सेकेंड दो देखिए, अब दूसरी सलाई, इसमें हर सलाई में आपको ध्यान देना होगा, अब देखिए, तीन फंदा हमने बुना, चार, पांच बुने थे, चार बुने, अब ये जो एक फंदा है, इसे हमें तीन फंदे करने हैं, एक, दो, ये तीन, अब फिर से तीन, एक, दो, दो, एक, तीन, फिर से आ गया, फिर से हम तीन करेंगे, एक, दो, ये तीन, अब बाकी के चार फंदे हम ऐसे ही बुन लेगे, अब दो सलाई देखे, हमारी कंप्लीट हो गई, अब तीसरी सलाई देखे, जैसे मैंने फिरस्ट बताया था आपको, फिर से पांच फंदे हम बनाएंगे, ग्रेन से देखिए, एक, दो, तीन, चार, अब ये तीन फंदे का एक फंदा फिर से हम बुन लेंगे, अब एक फं बनाने भी बहुत इजी है उन भी जादा नहीं लगता अब अच्छों के स्वेटर पे पहनने के बाद भी बहुत अच्छा लगता है तो यह देखिए फोर्थ रों कम्प्लीट हो गई और एक पैटन देखिए हमारा कम्प्लीट हो गया अब देखिए इस बार हमको यहां पर क क्या चेंज करना है अब यह जो पांच फंदे है यह वाले फंदे को हमें रेट से बुनना है तो पांच का तीन मत्तब की तीसरा फंदा दो फंदे पहले हम गरीन से बुनेंगे यह अब एक फंदा बुनेंगे रेट से यह देखिए फिर पांच फंदे हम गरीन से पहला है, फिर पहला है और फिर तीन फंद है तो आधे तेन फंद बज़ गया है अब देखिए एक फंद हम यह देख्या हम डास्ट के दो हमा। अब आपको बताने की ज़रत है नहीं एक सब्सक्राइब हमने आपको बता दिया अब देखिए डिजाइन हमारी जो है वो तीछी हो गई अब फिर से हम करेंगे तो ये तीन फंदा फिर एक फंदा बन जाएगा तो फिर से हम इसके बीच में थोड़ा सा हो जाएगा इसके बा को रोड़े करना है कि आ तो फोर्च रो बारबार रिपीड कर यह बनाएगे इस अरिजाइन को ट्राइक करीए इसके बाद हमारे साथ सेयर करें आपके दिजाइन कैसी लगी तो मैं ए fall वीडिया करें करें क supervisory करें कमेंट करें कि यार बाबाए